फर्जी वीडियो फैलाने के आरोप में तमिलनाडु की जेल में बंद मनीष कश्यप की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। जी हां, आपको बता दें कि अब मनीष कश्यप को 11 महीने तक और जेल में रहना पड़ सकता है। दरअसल मनीष कश्यप पर नेशनल सिक्योरिटी एक्ट लगाने के राज्य सरकार के फैसले पर तमिलनाडु के राज्यपाल रविंद्र नारायण रवि ने मुहर लगा दी है। इस संबंध में 6 मई को जारी आदेश के आधार पर अब अधिसूचना भी जारी कर दी गई है। अधिसूचना के मुताबिक NSA लगाने का फैसला 12 महीने तक लागू होगा। ऐसे में अभी उन्हें 11 महीने तक और जेल में रहना पड़ सकता है। आपको बता दें कि 5 अप्रैल को मनीष कश्यप पर NSA लगाया गया था, जिसके बाद मनीष कश्यप ने इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी थी। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें राहत नहीं दी थी। सुप्रीम कोर्ट में दाखिल याचिका में मनीष कश्यप ने बिहार और तमिलनाडु में दर्ज सभी एफआईआर को क्लब करने, जमानत देने और NSA को हटाने की मांग की थी। हालांकि कोर्ट ने इस पर सुनवाई करते हुए मनीष कश्यप के सारे दलीलों को खारिज कर दिया था। वहीं शीर्ष कोर्ट ने वकील को मामले में हाई कोर्ट जाने का आदेश भी दिया था। आपको बता दें कि मनीष कश्यप पर तमिलनाडु में बिहारियों की पिटाई का फेक वीडियो प्रसारित करने का आरोप लगा है। गौरतलब हो कि मनीष कश्यप पर tamilnadu police ने गंभीरता से कार्रवाई करते हुए तेरह एफआईआर दर्ज किया है, जिसमें मनीष कश्यप छह मामले में नामजद हैं। इसके बाद 30 मार्च को tamilnadu police ने बिहार से उन्हें ट्रांजिट रिमांड पर लिया था और पूरे प्रकरण की जांच करने के बाद मदुरई के डीएम ने मनीष कश्यप के ऊपर NSA लगाने की अनुशंसा की थी। इसके बाद मामला सरकार के सलाहकार बोर्ड के पास भेजा गया था। इस बोर्ड के द्वारा यूट्यूबर मनीष कश्यप पर NSA लगाने के पर्याप्त कारण भी बताए गए हैं। इसके बाद आपको बता दें कि मनीष कश्यप पर 5 अप्रैल को NSA लगा दिया गया था। हालांकि राज्यपाल के अब इस फैसले के बाद मनीष कश्यप की मुश्किलें और बढ़ गई हैं। अब देखना होगा कि मनीष कश्यप के द्वारा अगला कदम क्या कुछ उठाया जाता है।